नमस्कार, आज मैं आपको बताऊंगी आसान और सरल तरीके से गले में पाइपिंग लगाना। तो देखिए, ये हमारा जो आगे का गला है, तो हमारी जो दोनों पट्टियां हैं इसको पहले बराबर इस तरीके से हमें नापना है। यहाँ पे तीरा बराबर होना चाहिए। अब पट्टी को शोल्डर को जोड़ने से पहले हमें अपने गले की लंबाई का नाप लेना चाहिए ब्लाउज से, जो भी हमारा ब्लाउज है। अब देखिए, जैसे ही हमारा ब्लाउज है तो हमें अपना जो गला है, अंदर वाली जो पट्टी है और ये भी अंदर वाली पट्टी है, तो इसको देखिए ऐसे करके नापना है। देखिए ऐसे, तो यहाँ पे हमारा गला छोटा है, ये छोटा है, तो हम क्या करेंगे, आधा इंच हमें बड़ा करना है, तो यहाँ से हम ऐसे करके आधा इंच काट लेंगे। नापना जरूरी है। अब जैसे ही हमने नाप लिया, अब हमारा आगे का गला तो बराबर हो गया। अब हम इसमें पट्टी लगाएंगे। अब देखिए, ब्लाउज में से हमारा ये कपड़ा बचा है, तो इसकी हमें पट्टी बनानी है। तो कपड़े को पहले हम क्या करेंगे, तिरछा करेंगे। यहाँ से कुन्ने से हमें ऐसे तिरछा करना है, जैसा भी आपका कपड़ा है उसको तिरछा करना है इस तरीके से। अब देखिए, हमने इसको तिरछा कर लिया और बीच में से कटिंग भी कर दी यहाँ से। अब इसमें से हमें डेढ़ इंच की चौड़ाई लेनी है पट्टी की। अब यहाँ पे हम डेढ़ इंच की चौड़ाई लेंगे पट्टी की। अब इस तरीके से हम ये पट्टियाँ जोड़ेंगे। अब ये हमने यहाँ पे ये पट्टी को जोड़ लिया। अब यहाँ से थोड़ा सा हम बराबर कर लेंगे। अब इसको यहाँ से लगाएंगे। अब ये पट्टी को हम इस तरीके से कर लेंगे। अब देखिए, पट्टी को लगाते समय हमें एक बात का ध्यान रखना है, पट्टी को थोड़ा सा खींचेंगे, गले को नहीं खींचेंगे। इससे क्या है, जो नए लोग हैं वो भी बड़ी आसानी से लगा लेंगे। अब इसको यहाँ से अच्छे से दबा देंगे।
अब देखिए पट्टी के ऊपर हमने सिलाई लगा ली। अब जो अंदर का कपड़ा है वो काट लेंगे। अब देखिए कितनी अच्छी पाइपिंग आई है। अब दूसरी साइड भी ऐसे ही पाइपिंग बनाएंगे। अब देखिए हमारा ये आगे का गला तैयार है। अब देखिए पीछे का कैसे बनाएंगे। जैसे हमारा पीछे का गला है तो इसको भी नाप लेंगे अपने ब्लाउज से बराबर। अब देखिए जैसे हमारे पीछे का गला 10 इंच का होना चाहिए, तो अगर हम इसको चाहें तो बड़ा भी कर सकते हैं, ऐसे करके इस तरीके से बड़ा कर लें। अगर इसको थोड़ा छोटा करना चाहें तो यहाँ से थोड़ा छोटा भी कर सकते हैं। तो पहले इसको नाप लें। नापने के बाद अब इसके ऊपर पट्टी रखेंगे हम, यहाँ से पट्टी रखनी है। अब देखिए पट्टी लगाने के बाद इस तरीके से करेंगे जिससे जो नीचे का कपड़ा है वो ऊपर की साइड आ जाए, जो नीचे की पट्टी है वो ऊपर की साइड आ जाए। अब अंदर का कपड़ा दबाते हुए हमें सिलाई लगानी है ऐसे करके।
अब देखिए हमने यहाँ पे सिलाई लगा ली। अब इसकी पाइपिंग बनाएंगे। देखिए ऐसे करके ऐसे। अब देखिए ये हमारी पाइपिंग बनके तैयार है। अब इसमें हम जो आगे के जो पल्लर है वो जोड़ देंगे शोल्डर से। यहाँ पे रखेंगे ऐसे करके। इस तरीके से क्या है कि अगर हमें लगेगा हमारा गला बड़ा है, ढीला है, तो हम यहाँ पे और भी सिलाई लगा सकते हैं बाजू को हटा के। अब देखिए यहाँ पे ये शोल्डर पे सिलाई लग गई। अब इसको देखिए अंदर के साइड ऐसे थोड़ा सा टाँका लगा के सुई से ऐसे दबा देंगे। तो जब भी हमें लग रहा है हमारा गला बड़ा है, वैसे तो नाप के लगाना चाहिए, जैसे मैंने नाप के लगाया है, तो इस तरीके से कभी भी आपका गला बड़ा नहीं होगा। शोल्डर पे सिलाई लगाने से पहले जैसे आप अगर आगे का पल्ला जोड़ रहे हैं तो पहले गले को नापिए फिर जोड़िए। तो इस तरीके से कभी भी गला बड़ा नहीं होगा ना छोटा होगा, क्योंकि हमें पहले आगे का पल्ला जोड़ने से पहले नापना चाहिए कि हमारा गला बड़ा तो नहीं, छोटा तो नहीं। तो इस तरीके से पहले नापना चाहिए फिर जोड़ना चाहिए। तो आशा करती हूँ आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो। अच्छी लगी है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक और शेयर करें। अगर कुछ पूछना चाहते हैं तो प्लीज़ आप हमें नीचे कमेंट करें। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।